यह मटन करी मेरे और मेरे घरवालों की फेवरिट डिश है। यह आप लोगों की भी उतनी ही फेवरिट डिश बनेगी जब आप इसको बना के देखेंगे। अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखिए, यह मटन कितना मकमली और मुलायम बना है, बिल्कुल मूँ में जाते ही गुन जाए। आईए जटपट देखिए, इसकी सामगरी जो जो हमें चाहिए इस मटन को बनाने के लिए। और यह बहुत ही असानी से अवेलेबल सारा का सारा समान है। अब सबसे पहले हमने कुकर में तेल डाल दिया है, और उसके अंदर हमने खड़े मसाले डाले हैं, फिर प्यास का पेस्ट अच्छे से भुनेंगे, क्योंकि यही है फ्रेंज अगर हम मसाले भुनेंगे तो हमारी ग्रेवी उतनी ही टेस्टी बनेगी। फिर हमने लस्टन अद्रक का पेस्ट डाला टमाटर डाला और उसको 15-20 मिनट भुनने के बाद यह रंग आया। और अब हमने इसके अंदर सारे सुखे मसाले डाल दिये। फिर हम इसको थोड़ा और भुनेंगे और इसके अंदर फिर हम अपना मटन डाल देंगे। अब मटन जले ना भुनते टाइम इसलिए हम इसमें थोड़ा सा पानी भी आड़ कर देंगे। और जब थोड़ा सा भुन जाए 10-12 मिनिट के लिए फिर इसमें थोड़ा और पानी जितनी हमें ग्रेवी चाहिए यहाँ पर मैंने एक ग्लास पानी लिया है। उतना डालके अपने कुकर को बन करके सीटी दिला लेंगे। एक सीटी फुल पर और तीन सीटी धीमियाच पर और ये देखिए हमारी जट पट मटन करी बिलकुल तयार है। आपके घर में गैस टाएं या आपको जल्दी से कुछ खाने के लिए चाहिए तो यही डिश बनानी है।